Hello guys, welcome to examniti YouTube channel. इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बहुत ही आ, बड़े टॉपिक के बारे में। अभी रिसेंटली एक कंट्रोवर्शियल statement के बाद आ, इस बारे में फिर से चर्चा होने लगी है। भारत में जैसे कि आपको पता है कि rape जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में यहाँ पर होते हैं rape की घटनाएँ। तो अभी रिसेंटली कर्नाटक विधानसभा में कांग्रेस के एक विधायक हैं, उन्होंने एक कंट्रोवर्शियल statement दिया है। तो पहले मैं आपको वो सुनाऊंगा, उसके बाद इस टॉपिक के ऊपर हम चर्चा करेंगे। मैं आपको भारत में होने वाले rape के कुछ आंकड़े दूंगा, साथ में क्या कारण होते हैं कि इस तरह की घटनाएं होती हैं और उनके समाधान क्या हो सकते हैं, उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आ, सबसे पहले आपको ये जो कंट्रोवर्शियल statement है वो मैं आपको सुना दे रहा हूँ, आप इसको सुन लीजिए पहले।
There is a saying, when rape is inevitable, lie down and enjoy it. But that's exactly the position into which you are.
Sir ದಯಮಾಡಿ ಗಮನ ಸೆಳೆಯೋ.
तो इस statement में कांग्रेस के विधायक रमेश कुमार, जो कि कर्नाटक विधानसभा में बोल रहे थे, इन्होंने एक टिप्पणी की और इस टिप्पणी में ये बोल रहे थे कि rape को रोका नहीं जा सकता तो लेट कर उसका आनंद लें। ये एक statement था इनका। बेसिकली यहाँ पर जब जो विधानसभा में जब शीतकालीन सत्र चल रहा था तो उस वक्त विधानसभा अध्यक्ष जो थे उनको जो है उनके पास टाइम कम था और सभी को बोलने का मौका चाहिए था। तो एक वो जो है मतलब एक तरीके से कह सकते हैं कि हालात को कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे विधानसभा के अंदर। तो उसके बाद जो है रमेश कुमार ने ये statement दिया था जो कि काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल हो गया। और आप सभी को पता है कि इस तरीके के statement जो है कहीं ना कहीं लोगों तक भी पहुंचते हैं और फिर लोग इससे काफ़ी ज़्यादा भड़क जाते हैं, जो कि होना भी चाहिए, क्योंकि इस तरीके के अगर कंट्रोवर्शियल statement अगर इतने बड़े पदों पर बैठे हुए लोग ही देंगे तो आम जो लोग रहेंगे उनके दिमाग में इस तरह की घटनाओं को लेकर क्या छवि बनेगी, ये एक सोचने वाली बात है। इस वीडियो के अंदर हम लोग भारत में होने वाले rape के कारण और समाधान के बारे में चर्चा करेंगे। हालांकि ये दोनों ही चीज़ें जो है एक तरीके से कह सकते हो कि एकदम पत्थर की लकीर नहीं हो सकती है। कारण और समाधान आपको कुछ ना कुछ जो है हर चीज़ में अपवाद देखने को मिल जाएगा। तो मैं इसके बारे में फ़िलहाल में जो भी पॉइंट हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। इससे पहले भारत में जो हो, rape होते हैं उनके बारे में एक मैं आपको फैक्ट बताता हूँ। 2019 में जो एनसीआरबी यानी कि राष्ट्रीय अपराध record bureau, national crime record bureau की तरफ से जो statement जारी की गई थी वार्षिक रिपोर्ट, उसमें कहा गया था कि भारत में बत्तीस हज़ार तैंतीस बलात्कार होते हैं ये 2019 में जो रिपोर्ट आई थी उसमें ये कहा गया था। तो अगर प्रतिदिन औसतन अगर प्रतिदिन इसको देखा जाए तो अट्ठासी मामले होते आते हैं बलात्कार के। यही जो है जो घटनाएँ थी 2018 में इक्यानबे थी पर डे, ओके। तो पूरे अगर 2018 में देखा जाए तो तीस हज़ार एक सौ पैंसठ जो है मामले ऐसे थे जिनमें जब जो बलात्कार पीड़िता थी उसका बलात्कार उसके ही जानने वालों में से किसी ने किया था, ठीक है। तो मतलब एक तरीके तरीके से कह सकते हो कि 94 केसेस, 94% मामले ऐसे होते हैं जहाँ पर बलात्कार करने वाला अपना ही कोई जानकार होता है। ये फैक्ट 2019 के आधार पे है। जो रिसेंटली 2020 की जो रिपोर्ट आई थी उसमें ये कहा गया था कि भारत में 77 रेप केस होते हैं पर डे, ठीक है। तो थोड़ा सा कम हुए हैं, लेकिन अभी भी अट्ठाईस हज़ार छियालीस लोगों की जो है हर साल मतलब इतने लोगों का rape होता है। और इसमें से भी कई ऐसे मामले हैं, ये सिर्फ rape के मामले हैं, याद रखिएगा, ऐसे अलग से मामले हैं जैसे कि rape की कोशिश करना, वो इसमें सब ऐड नहीं है, ठीक है, वो सब इसमें ऐड नहीं है, ये सिर्फ rape के मामले हैं जो दर्ज किए गए हैं, ठीक है। तो इस साल यानी कि 2020 का जो लेटेस्ट का अगर देखते हैं तो अट्ठाईस हज़ार छियालीस जो है rape के मामले ऐसे आए हैं। तो आप समझ सकते हैं। और इसमें से इसमें से भी सबसे ज़्यादा जो rape की घटनाएं होती हैं वो जानकारों के द्वारा ही की जाती हैं। भारत में जो 2020 की जो रिपोर्ट जारी की थी एनसीआरबी ने rape से रिलेटेड, वो उसमें राजस्थान जो है सबसे टॉप पर था। 5310 rape के मामले यहाँ पर दर्ज किए गए हैं 2020 में। उसके बाद सेकंड नंबर पे उत्तर प्रदेश है, थर्ड नंबर पे मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर असम, हरियाणा, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़। तो अगर आप यहाँ पर से देखोगे तो हमारे जो उत्तर भारत के जो राज्य हैं वो टॉप पर हैं। साउथ की तरफ के राज्य इसमें हालांकि यहाँ पर आंध्र प्रदेश है, लेकिन ये आपको लास्ट लास्ट में देखने को मिलेंगे। ज़्यादातर जो राज्य हैं वो उत्तर भारत के हैं ऊपर, ठीक है। उत्तर भारत, ये पूर्वोत्तर का असम हो गया यहाँ पर। तो इस तरीके का आप देखेंगे कि उत्तर भारत के जो है ज़्यादा राज्य हैं इस तरीके की घटनाओं का घटनाओं के होने में। तो क्या कारण है वो भी हम आगे डिस्कस कर लेंगे, तो उसमें आपको समझ में आएगा कि ऐसा क्यों है कि उत्तर भारत के राज्य जो है इस पूरी की पूरी जो रिपोर्ट है इसमें टॉप पर बने हुए हैं। भारत में जो rape के जो कारण हैं उनमें जो सबसे महत्वपूर्ण जो कारण आता है, कह सकते हो आप, जिसकी कमी के कारण ये घटनाएं होती हैं, वो है महिला पुलिस स्टेशनों का बहुत कम होना। अगर आप देखेंगे तो बहुत कम आपको महिला पुलिसकर्मी दिखेंगे, बहुत कम महिला पुलिस स्टेशन देखेंगे दिखेंगे। तो इससे क्या होता क्या है कि अगर rape की घटनाएं हो भी जाती हैं तो पहले तो वो दर्ज नहीं की जाती हैं, महिला पुलिस स्टेशन ना होने की वजह से जो महिलाएँ रहती हैं वो खुलकर जो है अपनी बात को नहीं बोल पाती हैं और इसकी, इसी का फ़ायदा अपराधी भी उठाते हैं। इस तरह की घटनाएँ क्योंकि दब जाती हैं तो इस तरह की घटनाओं को घटनाएँ जो करने वाले जो लोग हैं वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं और इस अपने जो एक तरीके से कह सकते हो गलत मंशा है उसको यहाँ पर पूरा करते हैं। महिलाओं को उनके पहनावे के आधार पे जज करना, खास करके अगर हम उत्तर भारतीय क्षेत्र की अगर अपने बात बारे में देखें तो अशिक्षा के कारण और पिछड़ेपन के कारण यहाँ पर ज़्यादातर जो है पहनावे के आधार पर महिलाओं का जो कैरेक्टर है वो जज किया जाता है। अगर किसी महिला ने छोटे कपड़े पहने हैं या फिर कोई ऐसे कपड़े पहने हैं टाइट कपड़े पहने हैं तो ये मान लिया जाता है कि भाई उसका जो कैरेक्टर है वो गलत है और ज़ोर ज़बरदस्ती जो है उसके साथ करने की कोशिश की जाती है। आपने अगर ख़ास करके अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें, राजस्थान की बात करें या इस तरह की बात करें तो वहाँ पर ज़्यादातर मामलों में ये चीज़ें भी देखने को मिल जाती हैं। हालाँकि पहनावे के आधार पे कहना एकदम शत प्रतिशत भी सत्य नहीं होगा, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि छोटी-छोटी जो बच्चियाँ रहती हैं जिनको शायद पहनावे से कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि उनको हम जो पहनाएंगे वही वो कपड़े पहनेंगे। छः सात सात साल इवन इससे भी कम की जो बच्चियाँ रहती हैं उनके साथ भी इस तरह की घटनाएँ हो जाती हैं। लेकिन स्टिल अभी भी ये एक पहनावे के आधार पर लोग जज करते हैं और कहीं ना कहीं मानस महिलाओं के प्रति जो ऐसी तुच्छ मानसिकता है वो कारण बनती है इस अपराध का। समाज में घरेलू हिंसा को लेकर मान्यता है। आप देखेंगे कि कई जगहों पे जो है अगर कोई पुरुष अपनी स्त्री को, कोई अपनी वाइफ को मारता पीटता है तो कई समाज ऐसे रहते हैं जहाँ पर मान लिया जाता है कि ये तो मतलब नॉर्मल है। घरेलू हिंसा को की नज़र से इस तरह के मामलों को कम देखा जाता है। अब जो पढ़े लिखे जो लोग आ रहे हैं वो भले ही इस बारे में बात करें, लेकिन अगर आप भी अगर गाँव में या फिर और जगहों पे जाएंगे तो ये महिलाओं को एक तरीके से कह सकते हो कि घरेलू हिंसा का सामना करना पड़ता है और कहीं ना कहीं ये भी rape का कारण बनता है, क्योंकि यहाँ पर महिलाओं की जो एक तरीके से कह सकते हो दशा है वो ख़राब हो रही है और ये अंततः rape जैसे जघन्य अपराधों में बदल जाते हैं। इस तरह की घटनाएं महिलाओं के साथ हो जाती हैं। महिलाओं के लिए सुरक्षित माहौल का ना होना ये भी एक बड़ा कारण है। अगर आप देखोगे तो रात में अगर कोई महिला अगर बाहर जाना चाहती है, इवन शहरों में भी, तो भी स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है। उनके पर्याप्त जो है सिक्योरिटी उन उनके पास नहीं है। हालांकि आने पिछले कुछ सालों में ये देखने को मिला है कि गवर्नमेंट ने इन क्षेत्रों में काफ़ी काम किए हैं, जैसे कि सीसीटीवी कैमरे लगाए। अगर दिल्ली जैसे शहरों की बात करें तो वहाँ पर इस तरीके के कैमरे लगाए गए हैं और भी कुछ चीज़ें की गई हैं, लेकिन वो अभी उतनी पर्याप्त नहीं है। तो इस क्षेत्र में काम किया जाना भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। कानून में पारदर्शिता का ना होना, आपने देखा होगा कि ऊंचे पद पर बैठे हुए लोग अपनी मनमर्जी से कानून को जो है चक चकमा दे जाते हैं और इस तरह की घटनाएँ होने के बावजूद भी उन पर कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो पाती है। या कह सकते हो कि पीड़ित को ही जो है, जो पीड़िता रहेगी उसी को प्रताड़ित किया जाता है, जो रसूख वाले जो लोग रहते हैं उनके द्वारा अगर इस तरह की घटनाएँ हो जाती हैं तो। तो कई बार क्या रहता है कि इस तरह की घटनाएँ होने के बाद भी मामले दर्ज नहीं होते, जिसकी वजह से जो रसूखदार लोग हैं वो इस तरह की घटनाएँ लगातार करते रहते हैं और वो ये सोचते हैं कि हमारे ऊपर कोई कुछ नहीं कर सकता। तो इस तरह की घटनाएँ लगातार होती रहती हैं। जो पीड़िता रहती है उसी को ही जो है हमारे समाज में अपराध, अपराधी की नज़र से देखा जाता है। अगर rape जैसी घटना अगर किसी महिला के साथ हो जाती है तो समाज में उसको गलत तरीके से देखा जाता है, उसके बारे में तरह तरह की बातें की जाती है। तो एक तरीके से उसी को अपराधी की नज़र से देखा जाता है और यही एक कारण है कि rape जैसी जो घटनाएँ जो होती हैं ये होने के बावजूद भी दर्ज नहीं किए जाते हैं मामले, और या फिर जो इस तरीके की समाज की जो मानसिकता है इसका फ़ायदा उठाते हैं जो अपराधी होते हैं वो, क्योंकि उन्हें पता रहता है कि अगर हम इस तरह की घटना अंजाम दे भी देते हैं तो शायद सामने वाला इंसान आवाज़ ना उठाए। तो ये कुछ कारण थे। अगर आपको इसके अलावा भी कुछ कारण लगते हैं जो कि बेशक होंगे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। कुछ समाधान हैं जो कि मैंने अपने आ, आ, समझ से लिखे हुए हैं। तो जो अगर पहला समाधान हो सकता है कि जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पर उनकी संख्या जो है ज़्यादा से ज़्यादा की जाए, ख़ास करके महिला पुलिस स्टेशनों की, महिलाओं की जो है पुलिस में ज़्यादा से ज़्यादा भर्ती हो, जिसकी वजह से यहाँ पर महिलाओं को एक सुरक्षित माहौल मिल सके। अगर उनके साथ कोई घटना होती भी है या मान लो किस कोई कोशिश भी होती है इस तरह की घटनाएँ, क्योंकि ज़्यादातर इन मामलों में ज़्यादातर देखने को क्या मिलता है कि rape जैसी घटना से पहले जो अपराधी रहता है वो पीड़िता को काफ़ी टाइम से जो है एक तरीके से परेशान कर रहा होता है। तो अगर समय से अगर इस तरीके की जो सूचनाएँ हैं या इस तरीके की जो मामले हैं वो दर्ज हो जाएँ तो rape जैसी घटनाएँ बच मतलब जो है कम हो सकती हैं। बच्चों को सही स्पर्श और गलत स्पर्श के बारे में जानकारी देनी चाहिए, चाहे वो स्कूल में हो चाहे घर में हो। माँ बाप को बताना चाहिए कि जो अगर उन्हें कोई टच करता है तो किस तरीके का टच जो है सही टच होगा और किस तरीके का टच जो है गलत टच होगा। उनको जानकारी नहीं रहती है कि क्या सही है क्या गलत है। तो छोटे जो बच्चे रहते हैं, चाहे वो लड़के या फिर लड़कियाँ, दोनों की अगर हम बात करें तो उनके तरह उनके साथ भी जो है इस तरह की घटनाएँ हो जाती हैं, क्योंकि उनको जानकारी नहीं होती है और इसी का फ़ायदा जो है अपराधी उठाते हैं। कानून में पारदर्शिता बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लानी। अगर इस तरह की घटनाओं में कोई भी संलिप्त रहता है उसके ऊपर तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए। हम देखते हैं कि रसूखदार लोग जो है इन मामलों से काफ़ी हद तक जो है बचने की कोशिश करते हैं। जब तक बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल केस ना हो तब तक ऐसे मामलों में जो है केस भी दर्ज नहीं किए जा किए जाते। ठीक है, कुलदीप सिंह सेंगर, ये बहुत से ऐसे केस हैं उत्तर प्रदेश के अगर मैं बात करूँ, और भी अलग-अलग राज्यों में इस तरह के केस जो है जल्दी दर्ज नहीं होते रसूखदार लोगों पे। तो कानून में पारदर्शिता लाना बेहद आवश्यक है। समानता और कानूनन शिक्षा का प्रचार प्रसार करना भी यहाँ पर ज़रूरी है। स्कूल में जो बच्चे हैं, लड़के या लड़कियाँ, उनको महिलाओं और पुरुषों के बारे में जो है समानता के बारे में उनको बताना चाहिए। भेदभाव वाली जो चीज़ें हैं वो नहीं बतानी, मतलब उससे जो है दूर उनको रखना चाहिए। और जो कानूनी जो शिक्षा है कि अगर किसी के साथ कोई अपराध होता है, कोई गलत स्पर्श करता है तो उसके लिए क्या कानून है, या फिर कोई उन्हें परेशान करता है तो उसके लिए क्या कानून है, तो अगर वो समय रहते हुए इन चीज़ों के बारे में जान जाएंगे तो वो इस तरीके के अपराध होने से जो है बच भी जाएंगे। तो मैंने आपको जो पहला जो मैंने आपको वीडियो दिखाया था वो कांग्रेस के विधायक थे। तो आप अगर सपोर्टर हैं बीजेपी के या फिर किसी और पार्टी के, चाहे समाजवादी पार्टी हो, बहुजन समाज पार्टी हो, किसी भी पार्टी के आप आ, हो समर्थक, तो आपको खुश होने की ज़रूरत नहीं कि भाई कांग्रेस विधायक ने ये कहा तो इसका मतलब और पार्टियों के जो विधायक हैं वो सही हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको दिख बताया था कि जो कई ऐसे राजनीतिक दल हैं जिनके विधायकों पे जघन्य अपराध के मामले दर्ज हैं, हत्या के, rape के, अपहरण के, तो उसके बारे में आप चैनल पे जाके सर्च कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मिलेगी तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं community guideline community community tab में उसको डाल दूँगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो ये देखिए, ये पूरा का पूरा कंट्रोवर्शियल statement था और इसके बारे में मैंने आपको समझाया। आप इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको आपके व्यूज़ जो है जानना चाह रहा हूँ इस टॉपिक को लेकर कि आपके क्या व्यूज़ होने चाहिए, जो मैंने कारण बताए और जो समाधान बताए, इसके बारे में आप और चीज़ें ऐड कर सकते हैं। आ, हम जब मिल के कोशिश करेंगे तब शायद हम माहौल को बदलने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। सिर्फ सरकार के भरोसे हम नहीं बैठ सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं, और ख़ास करके आप लोगों से अनुरोध है, आने वाले चुनाव में आप इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि आप जिसको भी वोट दें, जिस किसी भी पार्टी को वोट आप दें, लेकिन आपके जो विधायक हैं जिसको आप वोट दे रहे हैं, कम से कम आपको ये समझना पड़ेगा कि उस आ, वोट का गलत इस्तेमाल ना हो। वो जो विधायक है वो कहीं अपराधी प्रवृत्ति का तो नहीं है, ये आपको काफ़ी ज़्यादा सोच समझ के उसके बाद ही आपको वोट देना चाहिए। Thank you so much, आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।